दोस्तों, क्या आपके हाथों पे भी बहुत ज़्यादा कालापन है और टैनिंग हो गई है धूप के कारण? और टैनिंग के चलते काली सी परत जम गई है आपके हाथ पैरों के ऊपर? अगर आपका जवाब हाँ है तो इस वाली रेमेडी का इस्तेमाल आप ज़रूर करके देखें। दोस्तों, मेरी बताई गई इस रेमेडी का इस्तेमाल यदि आप कर लेते हैं तो आप यकीन मानिएगा जितनी भी काली परत है आपके हाथ पैरों पर जड़ से निकल जाएगी, जितनी भी टैनिंग है दूर हो जाएगी, हाथ पैरों की रंगत निखरेगी। इसको लगाने से आपकी स्किन जैसे एकदम हीरे जैसी चमकने वाली है दोस्तों, जैसे कि अभी आप मेरे हाथों को देख रहे हैं। मेरे हाथों पर आप देख सकते हैं जितना भी कालापन था, जितनी भी गंदगी थी, काली परत थी, सारी निकल गई है। मेरे हाथों की स्किन कितनी ज़्यादा ग्लोइंग लग रही है आप खुद देख सकते हैं। चलिए तो फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Please Susbcribe कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो आज मैं ना आपके साथ में फेस पैक की वीडियो शेयर कर रही हूँ, ना कोई हेयर पैक की वीडियो शेयर कर रही हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपके हाथों पे बहुत ज़्यादा टैनिंग हो रखी है, बहुत ज़्यादा कालापन है, ज़िद्दी मैल है या ज़िद्दी काली परत सी जम गई है, तो कैसे उसे रिमूव करेंगे और ये जो काली परत है जाने का नाम ही नहीं ले रही है। तो अगर इस वाली रेमेडी को अगर आप अपने हाथों पर, अपने पैरों पर, अपने गर्दन पर, घुटनों पर, जहाँ पर भी काले प, काली परत से जम गई है वहाँ पर यदि आप इस रेमेडी को लगा लेते हैं ना हफ्ते में कम से कम तीन बार, तो आपके हाथ पैरों पर जितनी भी गंदगी है, काली परत सी जम गई है, सब निकल जाएगी। हफ्ते में तीन बार यदि इस रेमेडी को आप लगा लेते हैं, बहुत ही आसान सी रेमेडी दोस्तों, कोई ताम झाम करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा तरीका मैंने आपको बताया, घर की चीज़ों के साथ में हमने इस रेमेडी को बनाया है। तीन दिन यदि आप लगा लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी स्किन जो है ना दिन प्रतिदिन गोरी नज़र आएगी, ग्लोइंग नज़र आएगी। दोस्तों, आज की इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको लेना है कॉफ़ी पाउडर। किसी भी कंपनी का कॉफ़ी पाउडर आप ले सकते हैं। कॉफ़ी पाउडर बहुत तेज़ी से टैनिंग को रिमूव करता है, एक स्क्रब की तरह आपकी स्किन पर काम करता है। ये सारे ही डेड स्किन सेल्स को रिमूव कर आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाने का काम करता है। दोस्तों, कॉफ़ी पाउडर के साथ ही साथ आपको लेना है तेज़ गर्म पानी। तो मैंने जो है पानी को यहाँ पर गर्म कर लिया है, बिल्कुल ज़्यादा गर्म पानी लेना है आपको। जितना अच्छा गर्म पानी आप लेंगे उतना ही जल्दी आपको रिजल्ट मिलेगा। उसमें आपको डालना है एक चम्मच भर के कॉफ़ी पाउडर। अगर आपके पास पाउच है तो एक पाउच आप पूरा डाल दीजिए इसमें। उसके बाद आपको इसे मिलाना है एक चम्मच एलोवेरा जेल, एक चम्मच आपको इसमें डालना है चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पर बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद जो अगला मेन इंग्रेडिएंट है वो है नींबू का रस। तो आपको यहाँ पर पूरा आधा नींबू का रस इसमें मिला लेना है। नींबू का रस जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों बहुत तेज़ी से टैनिंग को रिमूव करता है, एक ब्लीच की तरह काम करता है, हमारी स्किन को ग्लोइंग, सुंदर, बेदाग, खूबसूरत बनाने की ताकत रखता है नींबू का रस। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से आप मिक्स कर लीजिए। तो ये जितना मैंने इंग्रेडिएंट बताया है, जितनी क्वांटिटी आपको लेनी है, परफेक्ट यही क्वांटिटी आप रखिएगा।
तो आपका पैक बिल्कुल अच्छी तरीके से परफेक्ट बन गया, बन जाएगा, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा बनेगा। अगर आपकी क्वांटिटी में थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है, यदि पैक थोड़ा पतला हो जाता है तो थोड़ा सा और आप इसमें चावल का आटा या बेसन मिला लीजिए। और अगर दूसरी तरफ पैक ज़्यादा गाढ़ा हो गया है तो आप यहाँ पर एलोवेरा की क्वांटिटी को थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। अब ये पैक बिल्कुल तैयार है हमारे हाथों पर लगाने के लिए। तो मेरे भी हाथों में जो है काफ़ी ज़्यादा टैनिंग हो रखी है, तो टैनिंग को मैं निकालने वाली हूँ अब। यहाँ पर जो एकदम मैंने गरम-गरम पानी लिया था, इसलिए जो पैक है वो गर्म है। आपको यदि लगता है कि ये पैक ठंडा हो गया है तो आप क्या कीजिए, गर्म पानी का कोई बर्तन ले लीजिए, उसके अंदर पानी गर्म होना चाहिए बिल्कुल। कटोरी को, स्टील की कटोरी को आप रखिएगा, ये मैंने कांच की ली है, तो स्टील की कटोरी को आप उस गर्म पानी के अंदर डाल करके रखिएगा, यानी कि डबल बॉयलर मेथड की यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ, जिससे कि आपका जो पैक है ना वो ठंडा होने नहीं पाएगा, वो गर्म रहेगा। तो गरम-गरम ही आपको इस पैक को अपने टैनिंग वाले हाथ पर लगाना है। आप यदि 10 मिनट के लिए भी बाहर धूप में निकल जाएंगे ना तो आपका हाथ पैर जो भी एक्सपोज्ड एरिया रहता है सन को, तो बहुत जल्दी टैन हो जाता है। और जब हमारे हाथ पैर काले हो जाते हैं, टैन हो जाते हैं, तो हम खुद ही जो है लो महसूस करते हैं, हमारा कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी लो हो जाता है, क्योंकि वो अच्छा नहीं दिखता है दिखने में। आप कितनी भी कोशिश करिएगा टैनिंग को निकालने की, टैनिंग जो है जल्दी से नहीं निकलेगी। लेकिन जो आज की रेमेडी ना दोस्तों, वो रामबाण है टैनिंग के ऊपर। यकीन मानिए एक ही बार में आपको वंडरफुल रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब इस पैक को लगाकर आप कम से कम 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। तो मैं यहाँ पे अपने दोनों ही हाथों पर लगा रही हूँ और 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। उसके बाद आपको इसे निकालने का तरीका देखिएगा दोस्तों, अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुआ है। इसको रिमूव करने का तरीका जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए 10 मिनट हो गए हैं, 10 मिनट बाद पैक जो है यहाँ पर सूख गया है। अब इसको हम निकालेंगे, डायरेक्ट हम इसको धोएंगे नहीं। तो जो नींबू का रस हमने लिया था ना, इसमें आधे नींबू का रस, बस उसी का छिलका आपको लेना है और छिलके के साथ ही रगड़ते हुए इस पैक को आपको निकालना है। जहाँ जहाँ पर मैं रगड़ रही हूँ आप देखेंगे कि टैनिंग बहुत जल्दी से आप देख पा रहे होंगे कि रिमूव होना शुरू हो गई है। बहुत अच्छी तरीके से आपको इसे पूरे अपने दोनों भी हाथों पर रगड़ना है। अपने पैरों पे यदि लगाया है इस पैक को, पैरों पर भी आपको सेम इसी तरीके से रगड़ना है नींबू के छिलके की मदद से। और घबराइए नहीं, ये हमारे चेहरे की स्किन नहीं है जिसमें रैशेस हो जाएंगे नींबू की वजह से। ये है हमारी हाथों की स्किन, पैरों की स्किन, जहाँ पर अच्छे से आप नींबू को रगड़िए। बहुत अच्छे तर-, अच्छा तरीका है दोस्तों, इंस्टेंटली आपकी टैनिंग इससे रिमूव हो जाएगी। मेरे बोलने पर बिल्कुल नहीं जाइएगा, मैं हमेशा आपको बोलती हूँ आप करके देखिएगा इसको, तभी तो ना आप यकीन कर पाएंगे इस रेमेडी पर। ये देखिए जिस एरिया से मैंने इसको निकाला है उस उस एरिया में जो है मेरा हाथ काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग मुझे खुद नज़र आ रहा है। तो इस पैक को जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप अपनी गर्दन पर लगा सकते हैं, कोहनी पर लगा सकते हैं, अंडर आर्म्स पर लगा सकते हैं, घुटनों पर लगा सकते हैं, जहाँ पर भी जो डार्क एरिया रहता है ना हमारे स्किन पर, वहाँ वहाँ पर आप इस पैक को लगा सकते हैं। और निकालने का तरीका यही रहेगा, नींबू के छिलके से आपको निकालना है। हफ्ते में तीन बार इसको करके देखिए, आपको बेहतरीन रिजल्ट ना मिले तो मुझे बताना। आप इस पैक को नहाने से पहले भी लगा सकते हैं। नहाने से पहले इस पैक को लगाएं, नींबू की मदद से इसको रगड़ के निकालें। उसके बाद नॉर्मली जैसे आप नहाते हैं वैसे नहा लीजिए। बस मैं अभी इसको वॉश करके भी आपको बताती हूँ। ये देखिए देखिए दोस्तों, है ना बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिला है ना मुझे, वैसे ही आपको भी मिलेगा अगर आप ट्राई करेंगे तो। इस रेमेडी को आप करके देखिए दोस्तों, और बहुत पसंद आएगी आपको ये रेमेडी। रेमेडी थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।